डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का चैनल। तो देखिए ये वीडियो जो है आप लोग को क्लास 10वीं की BBD गाइड 2024 और ये जो वीडियो है आप लोग को मैथ के चैप्टर 2 यानी आप लोगों को पाठ का जो नाम है बहुपद, बहुपद यानी इस पाठ से जितने भी ऑब्जेक्टिव आएंगे आप लोगों को हम पूरा का पूरा solution कर देंगे और 100% सही सही। आई इस पाठ में कि एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो कि आप लोगों को समझ में ना आए, पूरा का पूरा समझा देंगे और कोई भी, कोई भी क्वेश्चन भूलेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे पाठ का नाम है आप लोगों को बहुपद। इसमें हम आप लोगों को थोड़ी सी जो पहले है, पहले हम जानकारी जानेंगे पहले इस पाठ के बेसिक के बारे में, उसके बाद जो हम जानेंगे आप लोगों को अलग अलग क्वेश्चन बारी बारी से solution करना। सबसे पहले जानेंगे बहुपद, बहुपद, ठीक है। बहुपद में कैसे ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकता है, ये हर चीज हम आप लोगों को बताएंगे। देखिए सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे चर जानना पड़ेगा। चर क्या होता है, चर, तो चर देखिए क्या होता है। जैसे ए बी सी डी है ना, ए बी सी डी, ये सब जितना भी एक्स वाई जेड, ये सब क्या हो गया, चर हो गया, ठीक ना। उसके बाद आप लोग को अचर जानना होता है। अचर, अचर एकदम डिटेल से जानिए, एक एक चीज को थोड़ा सा भी कमी नहीं दिखेगा, हम बता देंगे तो आप लोग को। यहाँ पे अचर जानेंगे, जैसे 1 2 3 4, ये सब अचर हो गया। हम यही नहीं कह रहे हैं कि आप लोगों को प-, परिमेय संख्या या कोई भी, ए, प्राकृतिक संख्या या वास्तविक संख्या ये रहना चाहिए। अंक, अचर का मतलब एक तरह से अंक होना चाहिए पूरा पूरा, है ना। जैसे बाटा में भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, रूट में भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये अंक होना चाहिए, ठीक ना। ये सब अचर का हो गया, तो चर अचर हो गया। अब आप लोगों को जैसे हम बहुपद, बहुपद, ठीक है, एक पद, दो पद, तीन पद जानना पड़ता है, तब हम लोग बहुपद जानेंगे। तो पहले एक पद, दुई पद, तीन पद, इस तरह से ना जानेंगे जी। देखिए एक पदी, एक पदी, तो एक पदी जैसे मान लीजिए एक्स, ये क्या हो गया, एक पद हो गया। अच्छा, यहाँ पे आप लोगों को वाई एक पद हो गया, यहाँ पे आप लोगों को सात एक्स ये भी एक पद हो गया, पच्चीस जेड ये सब एक पद हो गया, है कि नहीं। अच्छा, यहाँ पे द्विपदी, द्विपदी देखिए डिटेल से जानिए आप लोग, एकदम गहराई से एक एक चीज को समझना। द्विपदी, तो द्विपदी का मतलब जैसे दो प्लस में हो गया एक्स, चार एक्स स्क्वायर माइनस में पाँच। आपको कि सर स्क्वायर है तो स्क्वायर से मतलब नहीं है, अभी घात नहीं बता रहे हैं, ये नहीं है कि रैखिक का द्विघात त्रिघात बता रहे हैं, अभी घात नहीं बता रहे हैं, अभी पद बता रहे हैं। तो दो दो गो दो दो गो हो गया, ठीक ना। जैसे मान लीजिए थ्री एक्स प्लस में सात, इस तरह से। तो ये सब जितना भी हो रहा है दो दो गो पद है, देख रहे हैं ना, इसमें एक गो पद है। और इसमें आप लोगों को त्रिपदी भी होता है और बहुपदी भी होता है। तो बहुपद, बहुपद में देखिए बहुत सारा पद मिल सकता है आप लोगों को। जैसे मान लीजिए छः x square x cube plus में नौ एक्स स्क्वायर प्लस में सात एक्स प्लस में चार, ये सब या और भी लंबा लंबा जा सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ये बहुपद हो गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आप लोग जान गए। अब हम लोग घात के आधार पे, घात के आधार पे जानेंगे हम लोग, ठीक ना। अब देखिए बहुपद कौन है, अब बहुपद कौन नहीं होता है, ये चीज़ जानिए। आप लोग के एग्जाम में बहुत सारा क्वेश्चन देता है या आप लोग को पाठ में ही मिलेगा कि बताइए कौन बहुपद है कौन बहुपद नहीं है। तो देखिए कौन बहुपद है, बहुपद है, ठीक है। अच्छा, कौन बहुपद नहीं है, कौन बहुपद नहीं है, आप लोग कैसे जानिएगा, आप लोग कैसे जानिएगा। देखिए अगर कोई भी बहुपद के घात यानी पावर, पावर बता रहे हैं आप लोग को, हालांकि कहिए कि सर आप रैखिक द्विघात त्रिघात बतेबे नहीं किए तो ये कैसे बता दे रहे हैं, तो पहले यही जान लेना है आप लोग को, तब रैखिक द्विघात जानना है, ठीक ना। जैसे यहाँ पे कौन बहुपद है, जैसे मान लीजिए यहाँ थ्री एक्स रहेगा ना तब वो ये बहुपद है, ठीक है। यहाँ पे छः एक्स की पावर तीन रहेगा या चार एक्स की पावर तीन तब वो ये बहुपद है। आठ नौ एक्स क्यूब प्लस में सत्ताईस एक्स ये भी बहुपद है। ये ए बी सी डी में कोनो रहे उससे मतलब नहीं है, मैं एक्स ज़्यादातर सब लोग लिखता है तो एक्स ही लिख रहे हैं आप लोग को, तो ये सब बहुपद है। अब कहिए कि कौन बहुपद नहीं है, तो देखिए बहुपद कौन नहीं है। अगर मान लीजिए एक्स के पावर ए बी सी डी या कुछ भी रखिए उससे मतलब नहीं है, अंक भी यहाँ कुछ भी रखिए उससे मतलब नहीं है। एक्स यानी चर, चर का अगर कोई अगर घात देखिएगा तो अगर मान लीजिए माइनस में आ जाए तो वो बहुपद नहीं होता है, ठीक ना। अच्छा, अगर मान लीजिए कोई ए बी सी डी या एक्स वाई कुछ कुछ भी ले लीजिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए वाई के पावर मान लीजिए बाटा में आ जाए एक बटा दो, तो ये भी बहुपद नहीं होता है, ठीक है। अब ये नहीं है कि इसे वाई के पावर इतना प्लस में आठ एक्स प्लस में तीन, ये सब जोड़ने से मतलब नहीं है, एक को केवल केवल देखिए ना, अब बाकी इससे मतलब नहीं, आप लोग समझना है, ठीक। अच्छा हो गया। जैसे मान लीजिए एक्स वाई रूट में नहीं होना चाहिए, एक्स वाई रूट में नहीं होना चाहिए, नहीं तो एक्स रूट में भी रहेगा ना तो वो समझ लीजिए बहुपद नहीं होगा, ठीक है। अच्छा एक्स अगर बटा के नीचे अगर मिल जाए आप लोगों को इस तरह से, तो ये भी आप लोगों को बहुपद नहीं होगा। तो ये इतना चीज़ आप लोगों को है समझने वाला। अगर x के पावर माइनस में मिल जाए तो बहुपद नहीं होगा, x के पावर बटा में मिल जाए तो बहुपद नहीं होगा, x खुद रूट में मिल जाए तो बहुपद नहीं होगा, x बटा के नीचे यानी हर के पास मिल जाए अंत में तो आप लोगों को बहुपद नहीं होगा। तो इससे आप लोगों को दो गो चीज़ से ये दोनों का दोनों अगर जान गए बहुपद कौन होता है कौन नहीं होता है, तो आप लोग आसानी से अच्छा खासा नंबर अर्जित कर सकते हैं। कम से कम एक दो क्वेश्चन तो आप लोग एग्जाम में बन ही रहा है, कौन बहुपद है कौन बहुपद नहीं है। आप लोग को पाठ बनाएंगे तो बहुत सारा क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। अब चलिए, अब यहाँ से जान गए आप लोगों को, अब जानना है आप लोगों को घात के आधार पे। घात के आधार पे आप लोगों को जानना है, जैसे कहने का मतलब ये है कि घात के आधार पे आप लोगों को जानना है तो देखिए आप लोगों को रैखिक बहुपद, जो बहुपद के प्रकार में अगर पढ़िएगा, बहुपद के प्रकार, बहुपद के प्रकार, तो बहुपद के जब प्रकार पढ़िएगा तो बहुपद के प्रकार में मिलेगा पहला आप लोगों को रैखिक बहुपद, रैखिक बहुपद। तो देखिए रैखिक बहुपद क्या है, घात एक वाले बहुपद रैखिक बहुपद कहलाते हैं। घात एक वाले बहुपद, घात एक वाले बहुपद, बहुपद रैखिक बहुपद कहलाते हैं। रैखिक बहुपद, रैखिक, इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। घात एक वाले जो बहुपद है हमारा रैखिक बहुपद कहलाएगा, ठीक ना। यहाँ पे लिख लेते हैं रैखिक बहुपद कहलाता है।
ठीक है। अगर जैसे में कहिएगा तो जैसे में यहाँ पे देख देते हैं आप लोग को, जैसे में यहाँ पे देखिए लिख देते हैं, जैसे मैं आप लोग को जैसे दो एक्स, ठीक है, छः एक्स प्लस में सात, आठ एक्स प्लस में सात वाई प्लस में थ्री जेड, उससे मतलब नहीं है, ए बी सी डी तीन चार को दिख रहा है तो उससे मतलब नहीं है, ये त्रिपदी हो गया, तीन पद में है तो क्या हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन घात मतलब पावर बताना है तो पावर ऊपर में इसे दो लिख दे देंगे तो द्विघात हो गया, तो लेकिन ये इसमें दो नहीं लिख सकते हैं क्योंकि रैखिक लिखे हैं, ठीक ना। अच्छा, जस्ट उसके बाद अब अगर दूसरा प्रकार आप लोग जानिएगा बहुपद के, तो, तो दूसरा जो है आप लोगों को यहाँ दूसरा है आप लोगों को द्विघात बहुपद। कौन सा घात? द्विघात बहुपद। तो देखिए द्विघात बहुपद, तो जिस तरह से आप लोग रैखिक लिखे हैं उसी तरह से द्विघात भी जान लीजिए, द्विघात बहुपद। तो इसको ही एकदम हूबहू कॉपी कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट वाला हाल हो गया हम लोगों को। अब कॉपी पेस्ट वाला हाल हो गया तो यहाँ पे थोड़ा सा सुधार करना होगा। सुधार के तौर पे ये करना है तो घात एक के जगह पे नहीं, घात यहाँ पे दो होता है, माने पावर में दो रहेगा तब द्विघात बहुपद कहलाएगा। आइए रैखिक नहीं, द्विघात बहुपद, यहाँ पे द्विघात, द्विघात बहुपद कहलाता है, ठीक है। अगर जैसे में लिखने के बाद कहिएगा तो जैसे में इसका बदल जाएगा, देखिए जैसे में लिख रहे हैं, जैसे में हो जाएगा आप लोगों को दो एक्स स्क्वायर प्लस में छः, ठीक है, आठ एक्स स्क्वायर माइनस वन करिए या कुछ भी कीजिए स्क्वायर। आ जान रहे हैं सबसे अधिकतम घात देखना पड़ता है। जैसे मान लीजिए आप लोग को जो हम देते हैं अभी छः एक्स के पावर तीन प्लस में आठ एक्स स्क्वायर प्लस में पच्चीस एक्स प्लस में सात, तो अब इसमें भी तो पावर दो है तो ये द्विघात है तो नहीं, सबसे अधिक वाला देखिएगा जो पावर घात रहेगा ना सबसे अधिक वाला वो कितना है, तो सबसे अधिक वाला तीन है ना, तो ये त्रिघात में आ जाएगा, तो इसलिए ये नहीं होगा। द्विघात के लिए इतना ही लिख सकते हैं हम लोग, द्विघात के लिए इतना तक है कि नहीं। चलिए तो आसानी से आप लोग लिख लिए होंगे। यहाँ पे अब मान लीजिए आप लोग को एक्स की जगह पे ए बी सी डी मिले कोई भी, जैसे मा-, मान लीजिए यहाँ पे मिले दस जेड स्क्वायर, तो ये भी द्विघात है, ठीक ना। अच्छा उसके बाद आप लोग को त्रिघात मिल जाए, जैसे त्रिघात भी होता है, त्रिघात आ एन घात तक आप लोग त्रिघात बहुपद, बहुपद, तो त्रिघात बहुपद आप लोग को जानना है ना। तो देखिए अब त्रिघात बहुपद जब आप लोग को जानना है, एक एक चीज को आप लोग नोट कर लीजिएगा तो बहुत आसानी होगा।
क्योंकि मान लीजिए बहुत सारे स्टूडेंट नहीं, ये टीचरों के लिए भी होता है, क्योंकि एक एक चीज़ आप समझिए और अपने स्टूडेंट को समझाइए कैसे इसे समझाना पड़ता है ये पाठ को, क्या शुरू में बताना है, क्या बीच में बताना है, क्या बाद में बताना है, तब लड़का लाइन बाय लाइन सॉल्यूशन कर लेगा आसानी से। अब देखिए घात यहाँ पे तीन कर लीजिए, घात यहाँ पे तीन वाले जो बहुपद हो गए वो हो गए सीधा सीधा त्रिघात हो गए। क्या हो गए? त्रिघात। तो इस तरह से हो गया। तो हम लोगों को त्रिघात बहुपद तक ही जानना है। अगर किसी को जानना है आप लोगों को, जैसे एन घात वाले बहुपद जो है, वाले बहुपद, तो एन घात वाले बहुपद जो है जिसका घात एन है, है ना, एन घात वाले बहुपद या तीन से ज़्यादा वाला घात माने बहुपद, तो केवल बहुपद कहेंगे। खैर इसको हम लिखते नहीं हैं, ठीक ना। अगर लिखना भी रहेगा तो पावर में एन डाल दीजिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर छः एक्स लिखिएगा तो पावर में एन डाल दीजिए। अब एन की जगह पर जितना भी आप रखेंगे एक दो तीन चार, उसके अनुसार रहेगा। तो त्रिघात आप लोग जानेंगे। अब यहाँ पे कुछ चीज़ जानना है। अभी देखिए शून्यक पूछता है, जैसे रैखिक बहु-, बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है, तो एक होती है। तो ये चीज़ आप लोगों को जानना है शून्यकों की संख्या। जैसे देखिए यहाँ पे एगो एक्स है ना जी, ऐसा एक्स, तो एगो एक्स की एक्स के मान एक ही ना निकलेगा, आ द्विघात में दो गो निकलेगा, त्रिघात में तीन गो निकलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को नोट में लिखना पड़ेगा एकदम अच्छा से, आप लोग याद करते हुए आ, समझते हुए चलिए, ठीक ना। आप लोगों को पाठ सॉल्यूशन करने में भी मजा आएगा, ठीक। अब यहाँ पे देखिए स्टार में आप लोग लिखेंगे रैखिक बहुपद, बहुपद की शून्यकों की संख्या की शून्यकों की संख्या एक होती है। एक हिंदी में लिखेंगे इस तरह से, एक होती है। ये बात आप लोग को याद रखना चाहिए। तो रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या कितना क्या होती है, एक होती है, ठीक ना। रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या एक होती है। अब द्विघात में, तो द्विघात में आप लोग को दो हो जाता है। द्विघात में कितना हो जाता है, दो हो जाता है। अब इसी को हम लोग कॉपी पेस्ट कर लेंगे द्विघात वाला में, इसी को हम लोग त्रिघात के लिए भी कॉपी पेस्ट कर लेंगे, है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग आसानी से आप समझ रहे होंगे। ये द्विघात और त्रिघात के लिए हो गया, है कि नहीं। अब यहाँ पे एक एक नहीं होगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए द्विघात बहुपद, ये त्रिघात बहुपद, त्रिघात बहुपद, तो यहाँ पे दो होता है और यहाँ पे आप लोग को तीन होता है। अब देखिए ये तीनों का तीनों आप लोग को पूछता है प्रश्न, आप लोग को देखिएगा हम सोल्यूशन कराएंगे ना तो ये सब प्रश्न पूछेगा कि रैखिक बहुपद में शून्यकों की संख्या कितनी होती है, तो केवल एक होती है, ये बात याद रखिएगा। द्विघात में शून्यकों की संख्या दो होती है, त्रिघात में शून्यकों की संख्या तीन होती है, ठीक ना। मतलब अगर रैखिक बहुपद है और उसका जब मान निकालेंगे तो x का मान कितना को निकलेगा, तो एक एक निकलेगा, तो शून्य एक हुआ। अच्छा द्विघात में जब निकालते हैं तो द्विघात माने एक्स स्क्वायर जिसमें रहता है तो x के मान दो गो आता है, तो शून्य एक दो गो हुआ। और त्रिघात में निकालेंगे तो x के मान तीन गो आएगा, तो इसलिए शून्य एक तीन गो हो जाता है। अल्फा बीटा गामा मानते हैं फिर हम, जो कि आप लोग को बताएंगे। अब चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप लोग को इतना जानकारी काफ़ी है, अभी आगे बढ़ेंगे ताकि जानेंगे। देखिए अब आप लोगों को रैखिक रैखिक बहुपद के व्यापक रूप, व्यापक रूप, तो देखिए रैखिक बहुपद के व्यापक रूप होता है ए एक्स प्लस में बी, सीधा सा बात है। रैखिक पावर में भी एक रहना चाहिए, घात एक रहना चाहिए, तभी रैखिक कहलाएगा। अच्छा ये चीज हो गया, ठीक। अब यहाँ पे आप लोगों को जैसे लिखेंगे जहाँ जहाँ ए नॉट इक्वल जीरो, मतलब ए की जगह पर जीरो नहीं रहना चाहिए, नहीं तो मान लीजिए ए की जगह पर जीरो आ जाएगा तो एक्स को जीरो बचाएगा देगा तो एक्स ही नहीं रहेगा। और ये ए और बी क्या है, वास्तविक संख्याएं हैं, है कि नहीं, वास्तविक संख्याएं। यहाँ पे लिखना चाहिए था और ए और बी वास्तविक संख्या है, ए और बी क्या है, वास्तविक संख्या है। आप लोग लिख लीजिएगा जहाँ a not equal to zero तथा ए और बी वास्तविक संख्या है। तो ए और बी रहे लेकिन यहाँ पे एक्स रहना, जीवित रहना जरूरी है, तो एक्स की जगह पर जीरो माने जीवित रखना है, एक्स को बचाना है, तो ए की जगह पर कभी जीरो मत रखिएगा, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे आप लोग को अब यहाँ पे देखिए द्विघात बहुपद के व्यापक रूप, तो यहाँ पे लिख दीजिए द्विघात, द्विघात बहुपद के व्यापक रूप। तो देखिए द्विघात बहुपद के व्यापक रूप अगर आप लोग को लिखना है तो द्विघात बहुपद के व्यापक रूप क्या होगा, तो ये होता है A x square plus B x plus में सी, इसमें भी जो होगा जहां ए नॉट इक्वल जीरो, ये बराबर क्या होगा, नॉट इक्वल जीरो हो जाएगा, जो कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तथा ए और बी तथा सी वास्तविक संख्याएं हैं, ठीक ना। अब चलिए ये व्यापक रूप हो गया। अब त्रिघात बहुपद के, व्यापक रूप भी आप लोग को एक प्रश्न दिया है गाइड में, कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि एग्जाम में देगा ही व्यापक रूप, लेकिन गाइड में आप लोग को दिया है, समझना भी है यही वाला चीज़। तो एक एक चीज़ समझा रहे हैं तो समझते चलिए। अब देखिए त्रिघात, त्रिघात बहुपद के व्यापक रूप जान रहे हैं। अगर ये पाठ आप लोग को समझ में आ गया ना तो समझिए चार पाठ भी समझ में आ गया, थोड़ा बहुत चार पाठ में जानेंगे, है कि नहीं। व्यापक रूप, क्योंकि ये दो पाठ और चार पाठ मिलता जुलता है कि जैसा। अब देखिए त्रिघात बहुपद के व्यापक रूप होता है A x cube plus B x square plus में सी एक्स प्लस में डी, जहाँ A not equal to zero. B की जगह पर है, सी की जगह पर है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ए की जगह पर नहीं रहना चाहिए, नहीं तो एक्स क्यूब को ही जीरो बना देगा, एक्स क्यूब रहेगा ही नहीं तो फिर त्रिघात कैसे होगा। तो ये बात आप लोगों को समझ में आना चाहिए। अब चलिए इतना आप लोग जान गए, द्विघात जान गए, त्रिघात जान गए, ठीक ना। अब यहाँ पे आगे देखते हैं आप लोगों को, हालांकि हम चेक कर लेते हैं आप लोगों को, बाकी कोई दिक्कत नहीं है ना है, कोई कट नहीं ना रहा है। चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ पे कट रहा है, इधर में, इधर थोड़ा सा कट रहा है तो थोड़ा सा हम दिखा देते हैं आप लोगों को। चलिए अब तो किसी को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, दिक्कत भी हुआ है तो थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, हो गया दिक्कत सॉल्व हम लोग का। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इतना आप लोग जान गए तो अब आप लोग शून्य के निकालना पड़ेगा आप लोग को, है कि नहीं, यानी शून्य के नहीं मूल कहिए, मूल। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ जो है ना शून्यकों की संख्या लिखे हैं ना जी, यहाँ पे शून्यकों की संख्या, मूलों की संख्या कर लीजिएगा। यहाँ पे शून्य के जो, सॉरी इसके लिए गलती हो गया थोड़ा सा, शून्य के जो होता है चार पाठ में आप लोग समीकरण वाला में शून्य के लिखेगा, यहाँ मूलों की संख्या आप लोग को इस पाठ के अनुसार मूल कहेंगे है ना, मूलों की संख्या जो होगा, ठीक, अच्छा मूलों की संख्या, ठीक, यहाँ भी मूलों की जो संख्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, ठीक। चलिए तो यहाँ भी आप लोग को मूल ज्ञात करते हैं, मूल कैसे ज्ञात किया जाता है। अब देखिए एक होता है आप लोग को द्विघात, द्विघात बहुपद के सूत्र, द्विघात बहुपद के सूत्र। हालांकि द्विघात बहुपद के सूत्र आप लोग को जानेंगे, लेकिन उससे पहले मूल ही जान लेते हैं, ठीक ना। इसको रखते हैं थोड़ा नीचे अभी करके जान लेंगे, क्योंकि भाग नहीं रहा है हम लोग को। अब चलिए द्विघात में कितना होता है, द्विघात में दो होता है, है ना। द्विघात में जो मूल होता है दो होता है। अभी आप लोग को थोड़ा सा ऊपर सुधार करवाए हैं, मतलब लिखवाए थे। द्विघात बहुपद के के मूल्य और द्विघात बहुपद के जो मूल्य होगा, यहाँ पे ध्यान दीजिए, द्विघात बहुपद के जो मूल्य यदि लिख देते हैं, यदि द्विघात बहुपद के मूल्य अल्फा तथा बीटा, अल्फा तथा बीटा हो तब तब मूलों का योगफल क्या होगा? मूलों का मान लीजिए योगफल निकालना होगा तो मूलों का योगफल, तो देखिए मूलों का योगफल जो निकालना है आप लोगों को, तो यहाँ पे होता है माइनस में बी बटा में ए, तो माइनस आ बी को कहते हैं, जान रहे हैं, यहाँ देखिए द्विघात, द्विघात को यहाँ, द्विघात को यहाँ देख रहे हैं हमको, और यहाँ बी है ना, तो बी देखिए यहाँ पे जो बी आप लोग को दिख रहा है, बी क्या है, एक्स का गुणांक है, क्या है, एक्स का यहाँ पे गुणांक है, तो एक्स का गुणांक कहेंगे, तो माइनस एक्स का गुणांक, हिंदी में एक्स के गुणांक, ठीक ना। ये चीज़ आप लोग थोड़ा सा यहाँ पे समझिएगा, समझिएगा तभी समझ में आएगा, ठीक ना। अच्छा, उसके बाद आप लोगों को नीचे में होता है ए होता है, यानी आप लोगों को एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक। ये हिंदी का सूत्र हो गया आप लोगों को। इसको हम इंग्लिश में अगर लिखने जाएं तो इंग्लिश में आप लोगों को लिखेंगे मूल अगर अल्फा बीटा है, हम तो कहिए दिए, अब मूल का योगफल माने अल्फा प्लस में बीटा बराबर होता है आप लोगों को ये माइनस एक्स का गुणांक कौन चीज, तो देखिए यहाँ पे देखिएगा आप लोग, यहाँ पे एक्स का गुणांक है बी, तो यहाँ पे बी बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक है ए, तो ए हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये आप लोग को सूत्र एगो मिल गया। तो अल्फा प्लस बीटा में, में अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस में बी बटा ए। इसको अभी भी नीचे ले जाते हैं, इसको अभी भी नीचे ले जाते हैं। चलिए इसको अभी भी नीचे ले जाकर रख देते हैं ताकि हम लोग थोड़ा सा और भी जान पाएँ। अब देखिए, अब यहाँ मूलों का योगफल, तो उसी तरह से हम निकालेंगे मूलों का गुणनफल। मूलों का गुणनफल, गुणनफल हिंदी लिख लेते हैं। हिंदी आप लोग नहीं भी याद कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं, ये वाला याद रहना चाहिए अनिवार्य रूप से, ठीक ना। तो देखिए मूलों का गुणनफल जो होता है आप लोगों को, ये अचर पद क्या होता है, अचर पद, अचर पद, अचर पद माने जो अंक वाला होता है सी वाला वो है ना, तो अचर पद बाटा में आप लोगों को एक्स स्क्वायर का गुणांक, ये चीज़ आप लोग जानते हैं, इसमें माइनस नहीं होता है। अब यहाँ पे देखिए तो मूल है अल्फा और बीटा, तो अल्फा गुने बीटा बराबर क्या होता है, तो अल्फा गुने बीटा बराबर आप लोगों को होता है, अचर पद को सी कहा जाता है, क्या कहा जाता है सी, एक्स स्क्वायर को गुणांक कहा जाता है ए, यानी सी बटा में आप लोगों को ए होता है अल्फा गुने बीटा। ये चीज़ आप लोग समझ गए, ठीक। अब देखिए द्विघात बहुपद के सूत्र, तो द्विघात बहुपद के जो सूत्र होता है आप लोग को स्पष्ट तौर पे आप लोग जानते हैं। यहाँ पे होता है आप लोगों को ए एक्स, यहाँ पे आप लोगों को एक्स स्क्वायर, क्या x square minus alpha plus beta, यहाँ पे एक्स प्लस अल्फा गुने बीटा, ये द्विघात बहुपद के सूत्र है। और ये जिसको याद है तो एक क्वेश्चन आप लोग को, दो क्वेश्चन आएगा इस पाठ में, और सोल्यूशन करेंगे इससे। अब चलिए द्विघात वाला कंप्लीट आप लोग जान गए। अब द्विघात में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है कि सोल्व नहीं करेंगे। तो अब कहिए कि त्रिघात अभी जानना है, तो हाँ त्रिघात में थोड़ा सा जानना है। अब त्रिघात में आप लोग जानते हैं, तो त्रिघात वाला जानने के लिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए त्रिघात आप लोग को देखना है, तो यहाँ पे जानना है यदि लिखेंगे यदि त्रिघात बहुपद, व्यापक रूप लिखवा दिए त्रिघात वाला ना, त्रिघात बहुपद के मूल्य अल्फा बीटा तथा अल्फा बीटा गामा हो तब, अल्फा बीटा गामा हो तब, ठीक, चाहे तो। अब यहाँ पे देखेंगे आप लोग को शून्य, यहाँ पे आप लोग देखेंगे शून्यकों का योगफल, क्या करेंगे शून्यकों का योगफल, यहाँ पे देखिए शून्य के नहीं जी हाँ मूलों का योगफल, मूलों का योगफल। तो देखिए मूलों का जब योगफल अगर कीजिएगा, मूलों का योगफल, तो यहाँ पे मूलों का योगफल जो होता है आप लोगों को, मूलों का योगफल होता है आप लोगों को माइनस में बी बटा में ए, माइनस में बी बटा ए, यानी सेम टू सेम जैसे मूलों का योगफल इसका होता है ना, मूलों का योगफल इसका होता है, यहाँ पे ये मूलों का योगफल नहीं, मूलों का गुणनफल है, जैसे मूलों का योगफल हम लिखे ना माइनस बी बटा ए, तो उसी के जैसा इसका भी होता है माइनस बी बटा ए। लेकिन आप लोगों को माइनस बी इस बार जो है आप लोगों को एक्स स्क्वायर का गुणांक कहलाएगा, त्रिघात में है ना, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। अब बाटा यहाँ पे आप लोग को ए होता है तो एक्स क्यूब का गुणांक। हालांकि ये टीचर आप लोगों को कोई बताएगा नहीं, लेकिन हम जड़ से और मजबूत कर रहे हैं, आप लोगों को बेहतर ढंग से बता रहे हैं, तब आप लोग बता देते हैं, नहीं तो शॉर्टकट लिखे तो क्या बताइए देंगे आप लोग को। अब देखिए इसको इंग्लिश में लिखिएगा तो अल्फा प्लस बीटा प्लस में गामा, तो अल्फा प्लस में बीटा प्लस में गामा, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर का गुणांक अगर क्यूब वाला में देखिएगा तो देखिए क्यूब वाला में चलते हैं त्रिघात वाला के व्यापक रूप में त्रिघात। अब देखिए त्रिघात बहुपद के, त्रिघात बहुपद के जो व्यापक रूप है एक्स स्क्वायर के गुणांक कौची है, यहाँ पे देखिए आप लोग एक्स स्क्वायर का गुणांक कौची है, बी है, है ना। अच्छा एक्स क्यूब के कौची है, ए है, तो यहाँ दोनों चीज़ याद रखिएगा, एक्स स्क्वायर वाला और एक्स क्यूब वाला यहाँ रखते हैं, ठीक। तो यहाँ देखिए तो एक्स स्क्वायर वाला आ, आप लोग बोले ना एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स एक्स स्क्वायर का जो गुणांक था यहाँ पे बी था, एक्स क्यूब का गुणांक ए था, तो ये आप लोग को एक सूत्र हो गया अल्फा प्लस में बीटा प्लस में गामा बराबर, ठीक है। अब देखिए ये जब जब आप लोगों को सूत्र हो गया तो आप लोगों को यहाँ पे जानेंगे ए, मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल, गुणनफल, ठीक है। तो मूलों का गुणनफल जो होगा आप लोगों को यहाँ पे सी बटा ए, यानी वही क्या वही हो जाएगा, मैंने सॉरी सी बटा ए नहीं होगा जी, माइनस में डी बटा ए होता है ना, तो यानी अचर पद माइनस में अचर पद हो जाएगा, माइनस में अचर पद। हिंदी वाला नहीं याद रहे ना तो कोई दिक्कत नहीं है, इंग्लिश वाला लेकिन याद रखिएगा, है ना। जिसे कहेगा अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा बराबर कितना होता है माइनस बी बटा ए, यही चीज़ याद रहना चाहिए। अब माइनस में अचर पद बटा यहाँ पे आप लोगों को होता है ए, तो ए जो होता है एक्स क्यूब के, एक्स क्यूब का गुणांक। ये आप लोगों को बहुत मजबूत बनाने के लिए ये सब पढ़ना पड़ता है, बहुत मजबूत बनाने के लिए आप लोगों को पढ़ा रहे हैं ना, एक एक चीज़ ध्यान दीजिए, कोई टक्कर नहीं लेने वाला मिलेगा आप लोग से। अब यहाँ पे देखिए इसको मूलों का गुणनफल माने अल्फा गुने बीटा गुने गामा, नहीं तो केवल अल्फा बीटा गामा भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अल्फा बीटा गामा ही लिखना है तो लिख लीजिए, तो अल्फा बीटा और गामा, तो अल्फा बीटा गामा बराबर होता है आप लोग को माइनस, ठीक है, अचर पद है ना, तो माइनस में डी और बाटा में यहाँ पे ए, ये चीज़ आप लोग को सूत्र मिल गया, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ इसमें और होता है त्रिघात में, इसमें दो एगो नहीं होता, तीन गो होता है ना। तो एगो देखिए क्रमशः क्रमशः दो मूलों के, क्रमशः दो दो मूलों के, दो दो मूलों के, मूलों के गुणनफलों, गुणनफलों का योगफल, ठीक ना। तो ये चीज आप लोगों को क्या होता है थोड़ा सा इसमें समझिएगा, अगर नहीं समझिएगा तो कुछ समझ में नहीं आएगा, अगर ये समझ गए तो अब कुछ है ही नहीं है, लास्ट है आप लोगों को, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे आप लोगों को हो गया, सीधा सा बात आप लोगों को कि यहाँ पे आप लोगों को सी बटा में, यानी कहने का मतलब एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक मतलब गुणा करने वाला जो अंक है ना वही लिखना है। तो एक्स के गुणांक और बटा में आप लोगों को यहाँ पे एक्स क्यूब का गुणांक, ठीक है। अब यहाँ पे अब इंग्लिश में लिखते हैं जो कि आप लोग समझ जाएंगे, ठीक। अब देखिए, अब इसमें त्रुटि रहेगा तो उसके लिए माफ़ करिएगा, हो सकता है इसकी जगह पे हिंदी, यहाँ वाला जगह पे दूसरा भी हो सकता है हिंदी, हालांकि अक्सर देखे नहीं है ये वाला। ये अल्फा गुने बीटा प्लस में बीटा गुने अल्फा, आइए अल्फा गुने आप लोगों को गामा, मैंने गामा गुने अल्फा, ठीक ना। चलिए, तो ये अल्फा गुने बीटा, बीटा गुने गामा, गामा गुने अल्फा, ये चीज़ होता है आप लोगों को। एक्स का गुणांक मतलब कौन चीज़, सी, आइए देखिए एक्स क्यूब का गुणांक माने ए, तो सी बटा में ए, ये चीज़ आप लोगों को हो गया। अब यहाँ पे आप लोग समझ गए, अब समझ समझ गए तो यहाँ आगे बढ़िए। अब देखिए त्रिघात बहुपद, त्रिघात त्रिघात बहुपद, ये हालांकि एग्जाम में आप लोगों को आएगा नहीं, लेकिन नॉलेज के लिए जानना है क्योंकि बहुपद वाला पाठ में ही रहना चाहिए था, लेकिन आप लोगों को बुक में नहीं है त्रिघात बहुपद का सूत्र। तो देखिए ये जो होता है सूत्र आप लोगों को, चलिए बराबर हिंदी दीजिए ना, तो सूत्र जो होता है आप लोगों को एक्स क्यूब, ठीक है, माइनस यहाँ पे अल्फा प्लस में बीटा प्लस में गामा, यहाँ पे होता है एक्स स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आप लोगों को होता है प्लस यहाँ पे हो जाता है आप लोगों को alpha beta, beta alpha, beta gamma है ना, गामा अल्फा, यहाँ पे हो जाता है आप लोगों को एक्स, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं ताकि आप लोगों को पूरा पूरा दिख भी जाए, ठीक ना। अब देखिए उसके बाद आप लोगों को होता है यहाँ पे प्लस अल्फा बीटा गामा, ये चीज़ आप लोगों को सूत्र होता है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा माइनस प्लस के लिए ध्यान दे दीजिएगा, ठीक ना। चलिए अब इतना आप लोग जान गए तो अब जानते हैं आप लोग क्वेश्चन नंबर एक से। अब क्वेश्चन नंबर एक से देखते हैं, हालांकि बस आप, आप लोगों को चेक कर लेने दीजिए।
यहाँ पे देखिए, अब अब चलिए solution यहाँ पे करते हैं क्वेश्चन नंबर एक को। क्वेश्चन नंबर एक अब solution करना है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोगों को किसी को भी कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं रहेगा। अब देखिए, अब क्वेश्चन नंबर एक जो दिया गया है आप लोग को, यदि बहुपद इतना के शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो मान होता है। यहाँ पे x का मान बताना है, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको solution करना है। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर प्लस में पी एक्स माइनस में क्यू। थोड़ा सा लग रहा होगा आप लोगों को भारी है, लेकिन टेंशन वाला बात नहीं है क्योंकि हम हैं। तो अब देखिए, अब यहाँ पे आप लोगों को सीधा सीधा क्या करना पड़ेगा, अगर डिटेल्स से बनाना है तो, अब डिटेल से बनाना है तो यहाँ पे लिखिएगा, यहाँ पे ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स और प्लस में सी, ये व्यापक रूप है, से तुलना करने पर, से तुलना करने पर, ध्यान दीजिएगा, तुलना करने पर। अब तुलना कर रहे हैं तो तुलना कीजिएगा तो देखिए x की जगह एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर है, ए की जगह पर क्या है, तो ए की जगह पर आप लोगों को एक है, देख लीजिए। बी की जगह पर क्या है, तो बी की जगह पर पी है। अच्छा, सी की जगह पर क्या है, तो माइनस में क्यू है, ठीक ना। अब मान जो निकालना है आप लोग को पी का, तो पी के मान यहाँ पर निकालना है, ठीक ना। अब पी के मान नहीं निकालना है कि कुछ पी लीजिए मान निकालिए, पी का मान निकालना है, जो कि पी के मान क्या होगा। अब देखिए कह रहा है ना व्युत्क्रम हो, एक दूसरे को क्या हो, व्युत्क्रम। व्युत्क्रम का मतलब आप लोगों को पता है, नहीं पता तो देखिए x का व्युत्क्रम कितना होता है, तो x के व्युत्क्रम एक बटा में एक्स होता है। पाँच के व्युत्क्रम क्या होता है, एक बटा में पाँच। अगर जानते हैं व्युत्क्रम में जब गुणा करने लगेंगे तो कट के एक आ जाता है। अगर ये इस ये भी व्युत्क्रम है, पाँच के व्युत्क्रम एक बटा पाँच, तो गुणा कीजिएगा तो कट के एक आ जाएगा। तो कभी भी व्युत्क्रम में जब गुणा करते हैं तो एक आता है। तो इसके शून्यक या मूल्य, शून्यक लिखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, शून्यक क्या हो, व्युत्क्रम है, एक दूसरे के व्युत्क्रम है। तो देखिए, तो शून्यकों का योगफल, शून्यकों सॉरी योगफल नहीं जी, शून्यकों का गुणनफल कीजिए, शून्यकों का गुणनफल, तो शून्यकों का गुणनफल मतलब शून्यक में गुणा करना होता है। तो शून्यकों का गुणनफल के सूत्र क्या लिखवाए हैं आप लोग को, अभी इंग्लिश में लिखवाए थे तो यहाँ पे सी बटा में ए लिखवाए थे, ठीक ना। अब देखिए शून्यकों का गुणनफल, तो अब यहाँ पे शून्यकों का गुणनफल जब कीजिएगा तो शून्यकों का गुणनफल करने के लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन भी दिखाते हैं। अब चलिए यहाँ पे आप लोग शून्यकों का योगफल कीजिएगा, गुणनफल कीजिएगा तो अल्फा गुने क्या होगा, अल्फा गुने बीटा, क्या होगा, अल्फा गुने बीटा, ठीक। अच्छा, और यहाँ पे सी बटा में ए, तो सी की जगह पर कितना है, अब चलिए छोड़िए हटाइए, ये अल्फा गुने बीटा नहीं लिखना है क्योंकि आप लोगों को पता है ना कि जो इसके शून्यक है व्युत्क्रम है, और जब व्युत्क्रम है और गुणा कर रहे हैं तो व्युत्क्रम के गुणा करने पे कितना आता है, एक, तो व्युत्क्रम के गुणा करने पे एक आ गया, ठीक ना। अच्छा, अब यहाँ पे नहीं तो अगर मान लीजिए अगर शून्यक मानेंगे भी कि ए, माना शून्यक माना एक शून्यक अल्फा, तो दूसरा शून्यक, दूसरा शून्यक क्या होगा, तो दूसरा शून्यक जब व्युत्क्रम है ना जी, तो दूसरा शून्यक जो हो जाएगा एक बटा में अल्फा, कन्फर्म रूप से एक बटा में अल्फा हो जाएगा। तो जो एक शून्य के यहाँ पे, यहाँ लिख दीजिए माना, माना एक शून्य के जो है आप लोगों को अल्फा माने तो दूसरा हो जाएगा एक बटा अल्फा। तो शून्य का गुणनफल करना है तो अल्फा गुने, अल्फा गुने एक बटा अल्फा, अल्फा गुने क्या एक बटा में अल्फा, अब बराबर सी बटा में, तो सी की जगह पर कितना किया है, तो सी की जगह पर माइनस में क्यू है, सी की जगह पर माइनस में क्यू, ए की जगह पर कितना है तो ए की जगह पर एक है, ठीक ना। अब देखिए गुणा कीजिएगा तो आप लोग कट के एक ही आएगा, तो यहाँ एक बराबर माइनस में क्यू, एक बराबर माइनस में क्यू, यहाँ पी है ना जी, अच्छा यहाँ पी है, तो आप लोगों को मान जो निकालना है तो यहाँ पे देखिए पी नहीं क्यू का मान निकालना होगा, तो क्यू का मान बताइए। तो यहाँ पे देखिए मान निकालना क्या क्या है, हालांकि एक्स के मान निकालना है आप लोगों को, क्योंकि ऑप्शन जो है इस तरह से है, तो मान निकालना है आप लोगों को, देख लेते हैं मान, हालांकि गाइड में, क्योंकि ये गाइड अगर मान लीजिए थोड़ा सा त्रुटि हो गया है, क्या का मान निकालना है ये नहीं दिया है, हम लोग कंफ्यूज हैं कि क्या किस चीज़ का मान निकालना है। मान निकालना आसान भी है, लेकिन पहले देख लेते हैं किसका मान निकालना है। अब देखिए ये है क्वेश्चन नंबर एक, जो कि क्यू का मान निकालना है, क्यू लिखा गया है, क्यू का मान ज्ञात करें। तब देखिए क्यू का जब मान ज्ञात करना है तो क्यू का जो मतलब माइनस क्यू बराबर एक आया है, तो ये माइनस इधर लिख दीजिए, तो क्यू बराबर क्या आ गया, तो क्यू बराबर आप लोग को मान आ गया माइनस में एक, तो क्यू का मान माइनस में एक आ रहा है, तो माइनस में एक किस में है, तो ये है आप लोग को ऑप्शन नंबर ए में, यानी आप लोग को पहला का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो गया। आप चलिए दूसरा नंबर प्रश्न देखिए, दूसरा नंबर देखिए प्रश्न कह रहा है आप लोग को पी एक्स बराबर इतना, तो पी वन का मान ज्ञात करें। देखिए सीधा सा मान है आप लोगों को, एकदम सुंदर सा मान है, एकदम इस, इससे खोआ क्वेश्चन होता नहीं है आप लोगों को, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पे बारह है, ठीक। अब देखिए अब यहाँ पे है P1 का मान ज्ञात करना था, P1। अब x की जगह पर क्या रख दिए आप, सच सच बताइएगा। यहाँ पे पी एक्स था तो P1, P1 ना जी, यहाँ पे देखे तो P1, तो P1 लिखे तो x की जगह पे एक, तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ एक लिखिए, तो यहाँ भी एक के स्क्वायर करिए, यहाँ पाँच एक से तो एक रखिए, माइनस में बारह है तो बारह। अब देखिए एक का स्क्वायर एक, ये गुणा होगा तो आप लोगों को पाँच और माइनस में बारह जोड़िएगा तो ये छः और माइनस में बारह, यानी घटेगा तो माइनस में छः आएगा, और माइनस में छः जो है आप लोग को ऑप्शन नंबर सी में है, तो इसलिए जो बारह का आंसर, बारह नहीं जी सॉरी, यहाँ पे दूसरा जो, जो आंसर हो गया आप लोग को सीधा सीधा यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन नंबर सी हो गया, क्योंकि माइनस में छः हो रहा है तो दूसरा का सी हो गया। चलिए अब तीन नंबर प्रश्न देखते हैं। अब तीन नंबर देखिए प्रश्न कह रहा है शून्य दो कॉमा आठ वाले बहुपद होंगे। देखिए शून्य दो है तो माना शून्य एगो अल्फा बराबर दो है, एगो बीटा बराबर क्या है आप लोग को आठ है। तो अल्फा बराबर दो और बीटा बराबर आठ है, तो जब अल्फा बराबर दो और बीटा बराबर आठ है तो इसकी बहुपद की संख्या, तो बहुपद की संख्या कगो है, तो शून्य के जब दो गो है तो बहुपद कगो होगा, तो शून्य के जब दो गो है तो बहुपद अनगिनत होगा। अब देखिए कैसे, जैसे दो गो है ना तो दो गो शून्य का होता है, तो दो गो शून्य के द्विघात बहुपद का होता है, तो द्विघात बहुपद अगर आप लोग को बनाना है तब, नहीं तो इसको याद रखिए अनंत होगा कभी भी, है ना। द्विघात बहुपद बराबर क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस में अल्फा प्लस में बीटा एक्स प्लस में अल्फा गुने बीटा, ये चीज सूत्र लिखवाए हैं आप लोग को, अगर निकालना होगा तो अब निकाल लीजिएगा, लेकिन हम निकलवा देते हैं, निकालने की जरूरत नहीं था, हालांकि हम समझाने के लिए निकाल देते हैं। अब अल्फा प्लस में बीटा तो जोड़िएगा तो दोनों को दस हो जाएगा, तो दस एक्स, अच्छा गुणा कीजिएगा तो दोनों अल्फा गुने बीटा तो ये हो जाएगा सोलह, तो ये इतना हो गया, ठीक। अगर ये इतना हो गया, ये क्या है, द्विघात बहुपद है, तो कह रहा है द्विघात बहुपद कितना होगा, कौ गो द्विघात बहुपद होगा जो कि हल करने पे इतना ही आएगा। तो इसका अगर हल करेंगे ना तो एगो जो शून्य है दो आएगा, एगो शून्य है आठ आएगा। अच्छा इसी के जैसा आप लोग और एक लिखिए, यहाँ पे दो कर लीजिए, दो एक्स स्क्वायर, यहाँ पे आप लोग बीस एक्स कर लीजिए, है ना, यहाँ पे आप लोग बत्तीस कर लीजिए, तो ये भी तो द्विघात बहुपद है। इस द्विघात बहुपद का भी हल करेंगे तो दो और आठ आएगा। अब तीन तीन ले गुणा कर दीजिए, चार चार ले गुणा कर दीजिए, बीस बीस ले गुणा कर दीजिए, पचास पचास ले गुणा कर दीजिए, यहाँ पचास एक्स, यहाँ लिखिएगा पाँच सौ, यहाँ लिखिएगा आप लोग पचास ले गुणा हो जाएगा तो सोलह पचासी आठ सौ, तो उतना लिखिए ना आप लोग जो बहुपद लिख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखिए पचास एक्स स्क्वायर, यहाँ पे पाँच सौ एक्स और यहाँ पे आप लोगों को आठ सौ, ठीक ना। तो इतना लिखिएगा तो इतना का भी सोल्व कीजिएगा ना तो x का मान दो और x का मान आठ हो जाएगा। तो हाथना आंसर लाने वाला बहुत ही सारा द्विघात बहुपद है। तो कह रहा है इतना शून्य का लाने वाला द्विघात बहुपद की संख्या कगो है, तो अनगिनत है, अनंतो है, यानी आप लोग को ऑप्शन नंबर डी यानी तीसरा का आंसर जो हो गया आप लोग को सीधा सीधा ऑप्शन नंबर डी हो गया, ठीक ना। अब चलिए आप लोग को अनगिनत हो गया। चार नंबर प्रश्न देखिए, यदि बहुपद पी एक्स बराबर इतना शून्य एक माइनस दो है तो पी एक्स के गुणनखंड होगा। अब देखिए माइनस में दो है तो ऑप्शन पे चेक कर लीजिए, ऑप्शन जो है आप लोग को एक्स माइनस में दो है तो लिखिएगा जब एक्स माइनस दो बराबर जीरो तो एक्स का मान क्या है दो, तो दो दे रहा है जी यहाँ पे नहीं, माइनस में दो है, तो माइनस में दो किसका आएगा, इसका तो दो आ गया तो ये तो नहीं है, ये वाला आप लोगों को नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर एक नहीं होगा आंसर। अब दो वाला देखिए तो ये है आप लोग को एक्स प्लस में दो, ऑप्शन नंबर बी में क्या है एक्स प्लस दो, तो लिखिएगा जब एक्स प्लस में दो बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस में दो। तो एक्स बराबर जब माइनस में दो आ गया तो माइनस में दो की नहीं पूछ रहा था, मैंने क्या बना कि शून्य है, तो एक्स का मान माइनस में दो मतलब एक्स के मान को शून्य कहा जाता है, तो माइनस में दो किसका आ रहा है तो इसका है, तो यही आप लोग को आंसर हो जाएगा। हालांकि ऑप्शन नंबर आप लोग को बी हो गया, ठीक ना। चलिए तो यहाँ पे चौथा का आंसर आप लोग को बी हो गया। चलिए पाँच नंबर प्रश्न देखते हैं। पाँच नंबर देखिए प्रश्न कह रहा है यदि बहुपद इतना के शून्य एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो एक्स का मान, वाह सेम टू सेम जिसे पहला क्वेश्चन बना है ना उसी तरह से पांचवा क्वेश्चन भी है। अब यहाँ पे देखिए टू एक्स स्क्वायर प्लस में पाँच एक्स माइनस में के। अब देखिए लिखिएगा आप लोग ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी में से तुलना करने पर, तो यहाँ से तुलना कर रहे हैं, तुलना करने पर तो यहाँ पे तुलना करिएगा तो तुलना करने के बाद क्या आता है, तो तुलना करने के बाद जो आता है आप लोगों को ए बराबर दो और बी बराबर क्या पाँच और सी बराबर आप लोगों को माइनस में के, ठीक है। अच्छा यहाँ एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर है तो ए बराबर दो ना दिख रहा है जी, एक्स एक्स है तो बी बराबर पाँच दिख रहा है, तो यही सब लिखे हैं। अब देखिए माना एक शून्यक, माना एक शून्यक जो है हम मान लेते हैं कितना अल्फा, इसलिए इसलिए दूसरा शून्यक, दूसरा शून्यक जो है वो होगा क्या होगा, दूसरा शून्यक हो जाएगा आप लोगों को जो भी शून्यक माने होंगे अल्फा माने तो अल्फा का व्युत्क्रम, क्योंकि कह रहा है व्युत्क्रम है, अब व्युत्क्रम है तो एक बटा अल्फा हो जाएगा, अल्फा का व्युत्क्रम एक बटा अल्फा तो हो गया। अब देखिए कह रहा है ना कि ये इस तरह से है, इतना ही के मान है। अब आप लोग को निकालना है के का मान क्या होगा, यहाँ पे एक्स का मान दिया है जी, एक्स का मान नहीं होगा, यहाँ पे के का मान निकलेगा। अब देखिए यहाँ पे शून्यकों का गुणनफल कीजिए या मूलों का गुणनफल, तो खैर यहाँ पे शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल, तो जब शून्यकों का गुणनफल करेंगे तो गुणनफल जो होता है सी बटा में ए होता है, होता है ना, तो सी बटा में जब ए होता है तो इसको ऊपर ही लेके चलिए ना जी, इसको ऊपर ही में ही लेके चलिए या जैसे भी चलिए, यहाँ ही बना देते हैं। अब यहाँ बनाते हैं ना तो देखिए शून्य का गुणनफल जो है एगो है अल्फा आ एगो है एक बटा में अल्फा, है कि नहीं, बराबर सी बटा में ए। तो सी कितना है, तो सी की जगह पर देखिए सी की जगह पर माइनस में के है तो माइनस में के, ए ए की जगह पर कितना है दो, तो दो रख दीजिए। अब देखिए कटेगा तो आप लोग को एक हो जाएगा, तो एक बराबर माइनस में के बटा में आप लोग को दो, तो यहाँ पे फिर से ऊपर कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आप लोग तो ये तिरछा तिरछा गुना कर दीजिए तो माइनस में के बराबर दो, यानी के का मान जो हो जाएगा माइनस में दो, और के का मान ही पूछ रहा था तो के का मान माइनस में दो आ गया। तो देखिए जो है माइनस में दो किस में है, तो जो के का मान है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये चला गया है जी, चलिए यहाँ पे जब चला गया है तो यहाँ पे ला देते हैं अपना जगह पे। चलिए तो के का मान आप लोगों को माइनस में दो आया, तो माइनस में दो देखिए कहाँ पे है, तो माइनस में दो, दो जो दो है आप लोग को, ये है आप लोग को ऑप्शन नंबर बी में, तो इसलिए इसका आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो जो पांचवा का आंसर आप लोग को हो गया ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब छः नंबर आप लोग को देख लेते हैं। तो छः नंबर यहाँ पे चलिए देखते हैं, जो छः नंबर यहाँ पे प्रश्न कह रहा है आप लोग को, यदि बहुपद, यदि जो है बहुपद यहाँ पे, चलिए यहाँ पे आप लोगों को ये इस तरह से थोड़ा कर लेते हैं। चलिए छः नंबर कह रहा है यदि बहुपद इतना के शून्य का अल्फा बीटा गामा है तो अल्फा बीटा गामा का मान। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये चीज़ बताए हैं आप लोगों को इसी वीडियो में, हालांकि समझाए हैं, जो लोग देख लिया होगा शुरू से उसका तो एक भी क्वेश्चन ऐसा है ही नहीं कि फंस जाएगा या नहीं बनेगा या कुछ भी दिक्कत होगा। इतना हो गया। तो देखिए त्रिघात बहुपद है तो आप लोग जानते हैं, तो त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप तो उसी से तुलना कीजिए। तो देखिए ए एक्स क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर प्लस में सी एक्स प्लस में डी से तुलना करने पर, से तुलना करने पर, तो आप लोग तुलना कीजिएगा। तो देखिए तुलना कीजिएगा तो तुलना करने के बाद ए बराबर क्या आ जाएगा छः, बी बराबर क्या हो जाएगा माइनस में ग्यारह, सी बराबर क्या होगा माइनस में तीन, डी बराबर क्या होगा दो हो जाएगा, ठीक ना। अब देखिए आप लोग को तो अल्फा बीटा यहाँ पे देखिएगा तो अल्फा बीटा है ना, बीटा अल्फा और यहाँ पे अल्फा माने बी गामा अल्फा, ठीक ना, अल्फा बीटा, बीटा गामा और गामा अल्फा का मान निकालना। तो इसका जो मान होता है सी बटा में ए होता है, तो सी बटा में ए, तो सी कहा कि में मान कितना है तो तीन, माइनस में तीन है, ए का मान कितना है तो छः, तो जब कटेगा तो एक बटा दो, लेकिन माइनस में एक बटा दो आएगा। तो माइनस में एक बटा दो किस में है, तो माइनस में एक बटा दो है जो आप लोग ऑप्शन नंबर सी में। तो छठवा का आंसर आप लोग को सी हो गया। आ किसी को भी कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, आ दिक्कत होने भी देंगे नहीं। अब चलिए आप लोग सात नंबर प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे देखते हैं आप लोग को सात नंबर, सात नंबर जो प्रश्न कह रहा है पी एक्स बराबर क्यू एक्स जो इंटू जी एक्स है और पी एक्स के घात है सात और जी एक्स के घात है आप लोगों को तीन। तो यहाँ पे देखिए आप लोग को, यहाँ पे देखिए लोग चूक कहाँ रहे हैं, गलती कहाँ कर रहे हैं। तो सबसे पहले दिया है पी एक्स के घात, तो यहाँ पे लिख लीजिए आप लोग को पी एक्स का घात। तो पी एक्स के घात जानते हैं कैसे लिखाएगा, तो एक्स की पावर आप लोग को सात लिखाएगा। एक्स की पावर क्या है सात है ना, तो माने पी एक्स की पावर मत, मतलब होता है एक्स की पावर सात, इस तरह से में लिखिएगा कभी भी। यहाँ पे जी एक्स का फिर घात दिया है, तो जी एक्स का घात, और जी एक्स के घात जब लिखना है तो जी एक्स की घात के लिखेंगे आप लोग एक्स की पावर तीन, ठीक। अब निकालना है पी एक्स बटा जी एक्स के घात, तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देखिए ध्यान दीजिए, तो सबसे पहले ये वाला चीज़ आप लोगों को लिखना है तो ठीक है, नहीं भी लिखना है तो इससे आप लोगों को ज़्यादा लेना देना नहीं है, क्योंकि अगर प्रश्न ऐसे दिया है क्यू एक्स के बारे में यहाँ पे है ना पी एक्स बराबर क्यू एक्स, तो क्यू एक्स से कोई लेना देना ही नहीं है। आप लोग को दिया है पी एक्स, पी एक्स का घात बटा यहाँ पे आप लोगों को निकालना है जी एक्स, तो मतलब जी एक्स का घात, जी एक्स का घात निकालना है। तो देखिए पी एक्स के घात माने कौची, पी एक्स के घात ना जी, पी एक्स की घात है आप लोग को एक्स के पावर सात, ठीक, और जी एक्स के जो है आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है एक्स के पावर तीन। तो देखिए पावर में सात का मतलब कौची होता है, एक्स जो है सात बार, एक्स गुने एक्स गुने एक्स गुने एक्स गुने एक्स गुने एक्स गुने एक्स, और जो तीन होता है एक्स गुने एक्स गुने एक्स, तीन से तीन से कट जाएगा तो चार को बचेगा। यानी ऐसे भी आप लोग जानते हैं भाग में पावर घटता है, तो भाग में पावर घटा दीजिए, तो भाग में पावर घटा दीजिए तो एक्स की पावर क्या आ जाएगा चार, तो चार जो आएगा आप लोगों को, तो इतना बटा इतना का घात लिखना है, तो घात हटाना है आप लोगों को, तो ये एक्स के पावर हटा दीजिए और घात का मान बताना है, क्या बताना है घात, और घात होगा तो घात जो होगा आप लोग को चार हो जाएगा, और चार जो है आप लोग को ऑप्शन नंबर बी में है, तो सातवां का आंसर आप लोग को बी हो गया। और सीधा से आप लोग समझ भी गए होंगे, किसी को भी कोई दिक्कत भी नहीं हुआ होगा। चलिए अब आठ नंबर प्रश्न देखिए, बहुपद इतना बराबर इतना, a not equal to zero का आलेख देखिए। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप लोगों को ये देखना है आठ नंबर। अब आठ नंबर यहाँ पे देखना है आप लोगों को, तो यहाँ पे ये इस तरह से है, आ इस तरह से है तो इसका अगर आलेख मैंने निकालिएगा आप लोग इस तरह से, ठीक है, तो इस तरह से आलेख निकालिएगा तो दो गो है द्विघात है, और द्विघात है तो आप लोग को दो गो एक्स के मान रहेगा, तो एक्स के मान दो गो आएगा तो दो गो से वृत्त बन जाएगा। ऑप्शन देखिए ना, बेसिक जैसे आप लोग मतलब देखिए नहीं है, ये वृत्त बनेगा जी दो गो से, बहुत सारा पॉइंट ऐसे रहता ऐसे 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 तब जाके वृत्त बन जाता, लेकिन दो गो पॉइंट से थोड़े बनेगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे इस तरह से इस तरह से मान लीजिए आप लोगों को इस तरह से मान लीजिए एगो पॉइंट, एगो पॉइंट क्योंकि एक्स के मान दो गो रहता है तो दुए गो ना एक्स के पॉइंट मिलेगा जी, तो यहाँ यहाँ मिलेगा तो वृत्त थोड़े बन पाएगा, दो गो से नहीं बनता है। और दो गो से सरल रेखा, तो यहाँ पे दो गो से जो है दो गो एक्स के मान जो है आप लोगों को दो गो एक्स के मान जो है सरल रेखा दे देगा, तो यहाँ पे दो गो जो है एक्स के मान यहाँ पे सरल रेखा दे देगा कि नहीं, तो दो गो एक्स के मान आप लोग को आएगा, तो एक्स के मान मान लीजिए एगो यहाँ हो जाएगा एगो कहीं भी हो जाएगा, यहाँ ले लीजिए कहीं, तो यहाँ सीधी जब रेखा खींचेंगे तो सरल रेखा हो जाएगा, और सरल रेखा हो जाएगा तो आप लोग को आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आप लोग को सी हो जाएगा। तो आठवां का आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर सी हो गया। चलिए नौ नंबर प्रश्न देखिए, नौ नंबर प्रश्न कह रहा है किसी बहुपद की घात होती है, तो किसी बहुपद की घात क्या होती है, तो जो बहुपद की घात होती है वो यहाँ पे आप लोगों को पूर्ण संख्या होती है। पूर्ण संख्या माने पूरा पूरा अंक होता है, है कि नहीं? माने इसे कहने का तो बहुपद, इसे x के पावर जो है भिन्न, भिन्न माने बाटा में थोड़ा होता है, दो बटा तीन होगा जी x के पावर नहीं ना, तो ये कबो नहीं होता है, ठीक है। ऋण में माइनस में थोड़ा होता है, x के पावर माइनस में दो हो जाएगा नहीं ना, ये भी बताए थे कि नहीं आप लोग, तो ये सब नहीं होता है। तो ये x के पावर तीन चार पाँच छः आठ ऐसे हो जाएगा, तो हाँ ये सब पूरा पूरा अंक हो जाएगा, यानी पूर्ण होता है, पूर्ण संख्या, यानी आप लोग को ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आप लोग को यहाँ पे सी हो जाएगा। तो यहाँ नवा का जो आंसर हो गया आप लोग को सीधा सीधा ऑप्शन नंबर आप लोग को सी हो गया। तो चलिए अब हम यहाँ पे आप लोगों को दस नंबर यानी इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं। और लास्ट प्रश्न देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग जान लीजिए। जैसे बहुत से लोग मेरे से लाइव क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे आप लोग जानते हैं कि एक एक चीज़ को डिटेल से एक्सप्लेन करके हम बताते हैं आप लोग को, तो बहुत से लोग बोलते हैं कि सर हमको आपका लाइव क्लास ज्वाइन करना है। देखिए लाइव क्लास हमारा चार घंटा चलता है, ठीक ना, उसमें आप लोग को बेस्ट रिजल्ट देने के लिए ही तैयारी कराई जा रही है। उसमें अस्सी से नब्बे परसेंट रिजल्ट अगर लाना है आप लोगों को, तो अस्सी से नब्बे परसेंट रिजल्ट लाने के लिए जल्द से जल्द उस बैच को ज्वाइन करिए। जिनका भी सपना है अस्सी से नब्बे परसेंट हमारा रिजल्ट आए, तो उस बैच को ज्वाइन करना पड़ेगा आप लोग को। उस बैच की खासियत क्या है, क्या क्या मिलने वाला है आप लोग को, तो उसमें आप लोग को लाइव क्लास मिलने वाला है। लाइव क्लास के साथ साथ उसका रिकॉर्डेड वीडियो भी मिल जाएगा, जिसे देखने के लिए मिलेगा आप लोग को बाद में भी। मतलब अगर क्लास छूट भी गया तो कोई दिक्कत नहीं, बाद में आप लोग देखिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को पढ़ने के लिए, याद करने के लिए स्टडी मटेरियल मिलेगा, जो कि आप लोग को जो भी क्लास में पढ़ाई हुआ स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। स्टडी मटेरियल तीन टाइप के आप लोग को मिल जाएगा, हैंड रिटन, असाइनमेंट पेपर और डिजिटल नोट्स आप लोग को मिलेगा, ठीक। उसके बाद आप लोगों को एनिमेशन वीडियो मिलेगा, जिससे मान लीजिए कोई भी चीज़ टॉपिक समझ लीजिए तो वो उसको एनिमेशन वीडियो के तहत देखिए, यानी थ्री डी वीडियो देखिए। जैसे कोई भी बायोलॉजी की चीज़ या फिजिक्स की चीज़ या जो भी आप देख रहे हैं शरीर के अंग जो, जो भी चीज़ के बारे में, तो उसका एनिमेशन वीडियो जान लीजिएगा थ्री डी में, तो आप लोग को समझ में आसानी से आ जाएगा। और उसके बाद जब आप लोग को कोई डाउट बच जाए तो डाउट भी पूछ सकते हैं। हर चीज़ क्लियर कर लिए तो यहाँ पर होमवर्क आप लोग को करने के लिए मिलता है, होमवर्क करेंगे तो हर चीज़ अगर कर लेंगे तो पूरा तरह से तैयार हो जाएंगे आप टेस्ट देने के लिए। उसके बाद आप लोग को टेस्ट सीरीज बनाया गया है, टेस्ट आप लोग दे सकते हैं। तो टेस्ट दीजिएगा तो उतना से आपको पता चल जाएगा कि आपको इस पाठ में कितना दिक्कत है, क्या दिक्कत है, नहीं दिक्कत है, ये पता चलेगा। कितना प्रश्न सही हुआ, कितना गलत हुआ, हर चीज़ टेस्ट दीजिएगा तो टाइमिंग के साथ टेस्ट है, यानी कोई चीटिंग नहीं, आप लोग को कन्फर्म रूप से पता चलता रहेगा कितना सही हुआ, कितना गलत हुआ। गलत जो हुआ, गलत प्रश्न का या गलत जो आप लोग जवाब दिए उसका सही आंसर क्या होगा वो भी आप लोग चेक कर पाएंगे। हर चीज़ स्कोर आप चेक चेक कर पाएंगे, शेयर कर पाएंगे, हर चीज़ आप लोग कर पाएंगे। अटेंडेंस भी डेली बनता है, तो यहाँ पे आप लोगों को किसी को भी कोई दिक्कत नहीं, अटेंडेंस ऑटोमेटिक बन जाता है, जो कि आप लोगों को फायदा है। यहाँ पर अगर आप लोगों को डेमो देखना है कैसे क्या होता है हर चीज़, तो डेमो के लिए जो है हमारा कंटेंट चेक कर सकते हैं। चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप लोग playstore पर जाइए, veer coaching centre सर्च कीजिए, veer coaching centre ऐप है एक, ऐप को इंस्टॉल कीजिए और उसी में आप लोग क्लास करने के मिलेगा। वो जो फी है उसका मात्र पाँच सौ रुपये है। पाँच सौ रुपया जो है आप लोग को एक बार देना है एक साल के लिए, उसी में आप लोग को पूरा क्लास कर लेना है। और किसी को भी कहीं से कोई दिक्कत होता है आप लोग को तो मेरे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर जो है आप लोग को eight three four zero four five three nine six four. तो जिनको भी 80 या 90% रिजल्ट लाना है, आप लोग को लग रहा है कि टाइम बीत गया नहीं आएगा अब रिजल्ट, तो आप लोग लग जाइए मेरे साथ, आ, कम टाइम में आप लोग को बेस्ट रिजल्ट दे देंगे। तो चलिए आप लोग को यहाँ से आगे बढ़ते हैं। आप लोग को न्यू बैच चाहिए तो वही सेम प्राइस में आप लोग को जैसे ऑफलाइन जो क्लास करता है छत्तीस सौ रुपये दे के क्लास करता है, वो आप लोग को पाँच सौ रुपये मिल जा रहा है पढ़ने के लिए। लाइव क्लास के साथ रिकॉर्डेड वीडियो है, आप लोग को ऑल फीचर यहाँ पे मिल ही रहा है। क्लास दस का है, है कि नहीं? आप लोग playstore पे सर्च कीजिएगा veer coaching centre rohtas, आप लोग को मिल जाएगा। नहीं तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, क्लिक करके इंस्टॉल कर लीजिए और वहाँ से क्लास शुरू कीजिए। चलिए इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है दस नंबर। दस नंबर का है द्विघात बहुपद इतना के शून्य। अब देखिए आप लोग को वाई स्क्वायर है और प्लस में सोलह वाई है और प्लस में पचपन है। तो जैसे गुणनखंड आप लोग नहीं जानते हैं, नहीं सीखे हैं, कोई बात नहीं, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, हो सकता है उतना अच्छा से ना बता पाए, अगला वीडियो जब लेकर आएंगे तो तोड़ तोड़ के एकदम बता देंगे। इसमें भी देख लीजिए कैसे जानते हैं। ये देखिए शुरू वाला ज्यों के त्यों और अंतिम वाला ज्यों के त्यों, ठीक ना। अब देखिए बीच वाला को समझिए अपना घर, बीच वाला को अपना घर, इधर वाला के मामा के घर, कहने वाला फुआ फूफा के घर, ठीक है। अब इसमें आप लोग ये बताइए हमको कि अगर आपको घर बनाना है तो अपना घर बनाइएगा कि मामा के घर बनाइएगा कि फुआ फूफा के? तो ना मामा के घर बनेगा ना फूफा फूफा के घर बनेगा, ये अपना घर बनाना है, इसको बनाना है, है कि नहीं? तो आप लोग बीच वाला को बनाइएगा। तो इसलिए ये दोनों सेम के सेम हर बार लिख दीजिएगा। लिखा गया। अब देखिए अब यहाँ प्लस माइनस के चिन्ह देखना पड़ता है। यहाँ अगर प्लस है तो दोनों माइनस में है, नहीं तो दोनों प्लस में है। अगर यहाँ प्लस देखने के लिए मिल रहा है तो जान जाइए दोनों प्लस में नहीं तो दोनों माइनस में, लिख भी लीजिएगा। यहाँ अगर प्लस मिल रहा है तो दोनों प्लस में नहीं तो दोनों माइनस में है। तो यहाँ जब प्लस दिख रहा है तो दोनों प्लस में होगा, नहीं तो दोनों माइनस में होगा, ठीक। अब यहाँ झांक लीजिए, अब यहाँ अगर प्लस में है समझ लीजिए दोनों प्लस में है, यहाँ माइनस रहता तो समझ लीजिए दोनों माइनस में है, है ना। तब यहाँ प्लस है तो दोनों प्लस में। अब प्लस में लेना है तो कितना लेना है कॉमन के रूप में, तो गुणा करने पे पचपन आना चाहिए और जोड़ के सोलह, तो ग्यारह और पाँच है, ग्यारह और पाँच को जोड़िएगा तो सोलह आ जाएगा, गुणा करें पचपन, तो यहाँ लिखिए ग्यारह वाई और प्लस में यहाँ पे पाँच वाई, ठीक ना। अब चार को हो गया, ये दोनों और ये दोनों एक तरह से ये दोनों में कॉमन देख लीजिए, कॉमन मैंने दोनों में कटाने वाला, तो यहाँ दोनों में वाई है तो वाई कॉमन ले लीजिए। अब दो गो वाई है, एगो वाई बाहर ले लिए तो एगो वाई बचेगा, अब वाई एगो था एगो बाहर ले लिए हैं तो ग्यारह बचेगा, ठीक ना। अब देखिए इधर का मसला, तो दोनों प्लस है तो प्लस ले लीजिए, दोनों पाँच से कटने वाला है तो पाँच ले लीजिए। अब यहाँ देखिए पाँच ले लिए प्लस ले लिए तो यहाँ केवल बचा वाई, ठीक ना। अब यहाँ पे पचपन है, अब पाँच निकाल दिए तो केवल बचेगा ग्यारह। और ये चीज़ चेक कर लीजिएगा दोनों बराबर है कि नहीं, कोष्ठ के अंदर वाला बराबर है तो समझिए सही आपका बन रहा है, ठीक ना। अब देखिए तो एगो हो जाएगा एक्स सॉरी वाई प्लस में पाँच कोष्ठ के बाहर वाला, एगो कोष्ठ के अंदर दोनों में एगो कोनो लिखिएगा, तो यहाँ पे लिखिएगा आप लोग तो वाई प्लस में ग्यारह है कि नहीं। अब इसके कारण है शून्य, तो शून्य कैसे ज्ञात किया जाता है, तो देखिए शून्य ज्ञात करने का एक तरीका होता है, लिखेगा जब, क्या लिखेगा, जब वाई वाई प्लस में पाँच बराबर जीरो कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग नीचे हैं, यहाँ पे वाई प्लस ग्यारह बराबर जीरो, यहाँ भी जब कर लीजिएगा, ठीक। तो देखिए y का मान यहाँ हो जाएगा माइनस में पाँच और यहाँ y का मान हो जाएगा माइनस में ग्यारह। तो माइनस में पाँच और माइनस में ग्यारह किसमें है, तो माइनस में पाँच और माइनस में ग्यारह, यानी दोनों माइनस में है ना जी, तो दोनों ऋणात्मक होगा, तो हाँ दोनों ऋणात्मक होगा। एक्स के वाई का मान जो आ रहा है दोनों ऋणात्मक है कि नहीं है, तो दोनों ऋणात्मक यानी आप लोग को ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो दसवां के आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर ए हो गया। तो इस पार्ट के ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग अगले वीडियो में, यानी अगले क्लास में। तो आप लोग अगले क्लास के इंतजार कीजिए, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सबको शेयर करिए, बताइए अपने क्लास और कोचिंग के सभी लड़कों और लड़कियों को बताइए कि यहाँ पे क्लास कीजिए, इस तरह से आप लोग को समझाया जाता है, आप लोग समझ में आ ही रहा होगा। तो खैर लाइन बाई लाइन से वीडियो मिल जाएगा, उसके लिए प्ले लिस्ट बना दी है, आप लोग बारी बारी से देख लीजिएगा। तो चलिए आप लोग को, हालांकि इससे पहले एक पार्ट का भी वीडियो बनाए थे वो भी देख लिए होंगे, नहीं देखे होंगे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। तो चलिए ठीक है, हम लोग को मिलते हैं हम अगले क्लास में यानी अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।